सकती है और फिर भी विकास पथ पर बनी रह सकती है। बर्नस्टीन मनी कंट्रोल न्यूज़ द्वारा। अगर कंपनी अत्यधिक विनिवेश के लिए उत्सुक नहीं है तो वो टोटल एनर्जीज और आईएचसी जैसे खेल में त्वचा के साथ मौजूदा निवेशकों से नए निवेश की मांग कर सकती है। रिसर्च फर्म का कहना है कि अदानी ग्रीन को नए अवसरों में तब तक बोली लगाने से बचना चाहिए जब तक लीवरेज कम नहीं हो जाता। सैंतालीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए के सकल ऋण के साथ अदानी ग्रीन एनर्जी समूह की कंपनियों में सबसे अधिक लीवरेज है। अनुसंधान फर्म बर्नस्टीन ने अपनी नवीनतम रिपोर्ट में कहा है कि राशि का भुगतान करने के लिए यह अपनी सभी संपत्तियों को विभाजित कर सकता है, लेकिन नवीकरणीय ऊर्जा फर्म अभी भी विकास पथ पर रहेगी। जनवरी के अंत में एक रिपोर्ट में अमेरिकी लघु विक्रेता हिंडनबर्ग रिसर्च के बाद अदानी समूह की कंपनियों में अदानी ग्रीन सबसे बुरी तरह से प्रभावित शेयरों में से एक है, जिसमें समूह पर स्टॉक हेरफेर, अन्य गलत कामों और ऋण संबंधी चिंताओं को चिन्हित करने का आरोप लगाया गया है। समूह ने आरोपों से इनकार किया है। अदानी ग्रीन के पास सात दशमलव तीन गीगावाट जीडब्ल्यू की परिचालन संपत्ति है। अक्षय संपत्ति एक टेन एक्स मल्टीपल प्राप्त कर सकती है। अदानी ग्रीन के लिए इसे लागू करते हुए हम 45,100 करोड़ रुपये छप्पन हजार चार सौ करोड़ रुपये का ईवी देखते हैं। यह अदानी ग्रीन द्वारा लिए गए पूरे कर्ज को चुकाने के लिए पर्याप्त है, विदेशी शोध फर्म ने कहा। सेमकॉर्प द्वारा वेक्टर ग्रीन के अधिग्रहण से एक दशमलव पाँच एक्स का गुणक प्राप्त हुआ और शेल द्वारा स्प्रंग का अधिग्रहण लगभग आठ नाइन एक्स था, इसने कहा, घर चला रहा है। ये भी पढ़े। तीसरी तिमाही में अदानी ग्रीन एनर्जी का शुद्ध लाभ 110 प्रतिशत, राजस्व 41 प्रतिशत बढ़ा। अक्षय संपत्तियों को फ्लिप करना एक सामान्य अभ्यास है और एक तैयार बाजार है, जिसे 25 साल की नकदी प्रवाह दृश्यता और एसपीवी या विशेष प्रयोजन वाहन में प्रत्येक संपत्ति दी गई है। इन संपत्तियों के संभावित खरीदारों में JSW, Brookfield, Sembcorp, Torrent, Macquarie, BlackRock, CPPIB, Invets जैसे इंडिग्रिड आदि शामिल हो सकते हैं, बर्नस्टीन ने कहा। लेकिन अगर कंपनी अपनी सारी संपत्ति बेच देती है तो उसके पास क्या बचेगा? फर्म के अनुसार अपनी विकास यात्रा जारी रखने के लिए पर्याप्त है। अदानी ग्रीन एनर्जी ने अपनी तीसरी तिमाही की आय प्रस्तुति में सूचित किया कि अक्षय पोर्टफोलियो का तेरह दशमलव एक गीगावाट लॉक इन है, या तो निर्माणाधीन है या निर्माणाधीन है। इसलिए अपनी सभी मौजूदा ऑपरेटिंग संपत्तियों को बेचने के बाद भी इसके पास तेरह दशमलव एक गीगावाट संसाधन होंगे। इस पाइपलाइन का एक बड़ा हिस्सा पाँच दशमलव नौ गीगावाट के सोलर जोड़ manufacturing linked PPA, power purchase agreement से बना है, जो दो दशमलव चार पाँच रुपये के अच्छे टैरिफ पर है। उनके पास एक दशमलव तीन गीगावाट का हाइब्रिड कॉन्ट्रैक्ट भी है, जिसमें से एक तीन दशमलव दो चार रुपये के आकर्षक टैरिफ पर है, बर्नस्टीन ने कहा। अगर कंपनी अत्यधिक विनिवेश के लिए उत्सुक नहीं है, तो यह मौजूदा निवेशकों से टोटल एनर्जीज और आईएचसी जैसे खेल में त्वचा के साथ नए निवेश की मांग कर सकती है। रिसर्च फर्म ने यह भी कहा कि अदानी ग्रीन एनर्जी को लीवरेज कम होने तक नए अवसरों में बोली लगाने से बचना चाहिए। बर्नस्टीन ने छह सौ अट्ठाईस रुपये के लक्ष्य मूल्य के साथ स्टॉक पर अंडर परफॉर्म रेटिंग दी है।
24 जनवरी को हिंडनबर्ग रिपोर्ट के प्रकाशन के बाद से अदानी ग्रीन एनर्जी में लगभग छियासठ प्रतिशत की गिरावट आई है। 14 फरवरी को एनएसई पर टीटी छह सौ तिरपन दशमलव छह पाँच रुपये पर बंद हुआ। अस्वीकरण मनी कंट्रोल पर विशेषज्ञों द्वारा व्यक्त किए गए विचार और निवेश सुझाव उनके अपने हैं, न कि वेबसाइट या इसके प्रबंधन के। मनी कंट्रोल उपयोगकर्ताओं को किसी भी निवेश निर्णय लेने से पहले प्रमाणित विशेषज्ञों से जांच करने की सलाह देता है।